हम लोग पढ़ेंगे data structure का पहला topic is array हमारा array क्या पढ़ेंगे, calculation of memory required in array कैसे निकले कैसे calculation करते हैं कि हमें कितना memory required इस array लिए then sparse matrices पढ़ेंगे इसमें 3-tuple representation, polynomial, row measure representation, column measure representation यह सरे topics हम लोग पढ़ेंगे, मैं आपको एक बात बता दूँ कि data structure में mostly आपको theory ही पढ़ना है program बहुत ही कम आपको मिलेगा, ठीक है, so यह बात आपको पहरे जानने चाहिए कि इस series में हम लोग ज़्यादा theory बढ़ेंगे practical बहुत ही कम पढ़ेंगे, because practical इसका किया जाता है C और C++ जिस तरीके से हम लोग करते है, इसमें सिप mathematics, जो complex mathematics है, उसका solution हम लोग यहां करने वाले है, so program तो हम लोग C और C++ की तरह ही करेंगे, तो वह तो मैं आपको नहीं बताऊंगा फिर से कि कैसे C out क्या होता है, फिर printf क्या होता है, वह तो हम लोग यह नहीं जाने है, जो practical हम लोग ज़्यादा जाने, हम लोग वह सारी चीज़ें उलोडी पढ़ चुके, मुझे उम्मीद है कि data structure आप प जिसमें हम लोग यह सारी topics पढ़ने वाले हैं, तो start करते हैं पहला, calculation of memory required in array, 1D array, आपको पता हुआ कि array 1D array, 2D array and multi-dimensional array भी होता है, 1D array में आप कैसे calculate करेंगे कि कोई भी अगर आप 1D array declare करते हैं, कोई भी variable आप बनाते हैं, 1D array का, इसमें कितना memory वह occupy करता है, आपके memory में, वह कैसे हम लोग calculate करते हैं, वह भी हम लोग यहां देखने वाले हैं, इसका एक simple formula, जब हम बात 1D array के करते हैं, तो simple formula है, memory required in bytes, equal size of data type, multiplication size of array, ठीक है, example में यहां मैंने लिखा हुआ, int a, जैसे कि आपने कोई प्रोगाम में, अपने C प्रोग्राम में, आपने C प्रोग्राम में, आपने C प्रोग्राम में, आपने एक variable declare किया है, array type का int a, और सब Strict दिया है, आपने यानी की array, size आपने दिया 10, तो यह variable कितना memory reserve करेगा, हम लोग कैसी calculate करेंगा, वह यहां, इस formula के तुर्म लोग निकाल सकते, so पहले आप लिखेंगे size of data type, equal size of int, equal forwards, जयाने कि size of data type, यह जो, पहला हमारा, यह जो, line है, इसका हम लोगों लिखा है, इसकि यहां size of data type equal means size of यह पूरा size of यह formula है formula को ही मैंने लिखा हुता है यहां data type की जगा int लिखा है मैंने because हम लोग जिस variable का variable का size निकाल रहे है इस variable का data type क्या int है तो इस int को यहां लिखना है अगर आप यहां care variable का care variable आपने डिकलेर क्या है । स्भेवा जोग अधार का array इसे निपलाना चाहते है तो आप यहां आपने you plot लिखा मिगए पर आपने अपने । सब्सक्प्रक्राइए यहां नग लिखते है और सबहुते कि लिखते हों कि cosa common यहां नगा है किसी सिस्टम में नदू अगरत करता है किजी की सिस्टम यह 4 bytes से लिए किल्कुलेट करता है so size of bytes हमारे पास है size sorry size of data type हमारे पास कितना है 4 byte है जो कि integer का है यह integer हम लोग ने लिया तो integer का 4 byte है size of array हम लोग ने यहां 10 लिखका हुआ है तो memory required हो जाएगा 4 multiplication 10 equal हो जाएगा 40 byte यानि कि यह जो पूरा आपका यह जो आपने variable declare गया है यह आपके memory में 40 bytes की जगा लेगा ठीक है 40 bytes इसको जगा चाहिए इस तरीके से आप 1D array का memory required कल्कुलेट कर सकते हैं इस formula के धुरू यह मैं आपको प्रोग्राम में भी दिखा दूगा कि किस तरीके से यह आप प्रोग्राम में कर सकते हैं नाव देखते हैं 2D array में कैसे कल्कुलेट के जाता है 2D array में memory required in bytes equal size of first index first index means यह 2 जो आप यहां लिखते हैं fields data type integer जो कि 4 byte space लेता है memory में कोई भी data type अप लेते हैं तो वह 4 byte का लेता है इसका मैंने subscript दिखते हैं 2 और 3 size of first index 2 यह size of second index 3 यह size of data type 4 byte 2 byte इसको कहा जा सकता है 2 byte 3 byte और 4 byte okay इन सब को जब आप multiplication करते हैं तो इस पूरे array में sorry यहां मैंने कोई भी variable नहीं रिखावा यहां यह होना चाहिए था okay so यह जो यह variable है यह पूरा इसको जगा चाहिए 24 byte का memory में okay so इस तरीके से आप 2D array का memory required निकाल सकते हैं next video में इसको हम लोग practically पर देख लेंगे कि कैसे 1D array का 2D array का कैसे हम लोग यह जो 24 byte है कैसे हम लोग निकाल सकते हैं and thanks for watching this video